हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 34 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो ये मैंने अलग से कॉन्ट्रास्ट का फैब्रिक लिया है डिज़ाइन बनाने के लिए और मेन फैब्रिक मेरा ग्रीन कलर में है। यह अस्तर का फैब्रिक है। सबसे पहले कपड़े को हमने इस तरीके से फोल्ड करके रखना है और नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा कर लेंगे। इसके बाद लेनी है आपको टोटल लेंथ। तो जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप टोटल लंबाई यहाँ पर लीजिएगा। टोटल लेंथ मैंने रखी है चौदह इंच, तेरह इंच लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर का नाप रखा है मैंने पाँच इंच पर और आर्म होल लेने हैं साढ़े पाँच इंच। यहाँ पर मैं चौंतीस साइज़ का बैक पार्ट का कटिंग कर रही हूँ। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लीजिएगा इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने मार्किंग कर लिया है। अब हमने यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग लेना है, साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच का भी रख सकते हैं। कमर का मेजरमेंट लेना है, कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग मैंने पूरा कर लिया है। अब हमने यहाँ पर आर्म होल की गोलाई दे देनी है और इसे कट कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर बैक पार्ट को कटिंग कर लिया है और इसके बाद हमें इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर इसे मेन फैब्रिक पर भी कटिंग कर लिया है। अब लेना है गले का मेज़रमेंट। तो गले की जो विड्थ है वो रख रही हूँ, देखिए मैं यहाँ पर सवा दो इंच की 2.25 इंच पे मैंने मार्क किया है। गले की टोटल लंबाई रखी है मैंने यहाँ पर नौ इंच की। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं, नौ साढ़े नौ इंच। और नीचे से नेक विड्थ रखी है मैंने ढाई इंच। स्क्वायर एक बॉक्स बना लेंगे और यहाँ पर हमने गले का शेप देना है। तो इस तरीके से गले का डिज़ाइन बनाना है। मैंने इसे ज़्यादा ब्रॉड करके नहीं लिया है। तो देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग कर लिया है इसका। अब हमने इसे कट कर लेना है। कटिंग पूरी हो गई है मेरी। अब मैं कर रही हूँ इसका स्टिचिंग। तो मेन कपड़े को रखेंगे नीचे की तरफ सीधा करके और अस्तर के कपड़े को हमें इसके ऊपर इस तरीके से रख लेना है, पिन के साथ अटैच कर देना है। और मैं इसमें पेपर पेस्टिंग का यूज़ नहीं कर रही हूँ, ऊपर से जो डिज़ाइन लगाऊंगी उसमें मैं पेपर पेस्टिंग अटैच करूँगी। आप चाहें तो इसमें भी अंदर की तरफ पेपर पेस्टिंग का यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे से देखिए मैंने मार्किंग कर लिया है, यहाँ पर कटिंग कर लिया है। गले पर सिलाई लगा दी है और इसे पलट कर हमें सीधा करना है। सिलाई लगाने के बाद आप यहाँ पर छोटे कट ज़रूर लगाएं, जिससे कि गला आपका आसानी से अंदर की तरफ पलट जाएगा।
इसे पलटते हुए देखिए एक सिलाई में अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए लगा रही हूँ। इस तरीके से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद मैं इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर रही हूँ। अंदर की तरफ पलटते हुए एक सिलाई हमने ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है इस तरीके से। तो देखिए सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है और अब इसे पलट कर हमें सीधा कर लेना है। इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगाएंगे बाहर की तरफ। बाहर से भी सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर दिया है। जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा है इसे कट करके निकाल देना है इस तरीके से। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने कट कर दिया है। सेंटर में एक छोटा कट लगाना है और सेंटर से कपड़े को फोल्ड करते हुए चार इंच की लंबाई में प्लेट्स अटैच करनी है दोनों तरफ। ये देखिए मैंने यहाँ पर प्लेट्स अटैच कर दी है और इसके बाद मैं लगा रही हूँ नीचे की तरफ कमर पट्टी। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए मैंने पट्टी को अटैच कर दिया है। फिर एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए लगाएंगे और कमर पट्टी को कर लेंगे अंदर की तरफ फोल्ड। इसी के साथ देखिए मेरा बैक पार्ट बन करके तैयार हो गया है। अब मैं इसका डिज़ाइन बना रही हूँ। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हमने एक पेपर पेस्टिंग का पीस लेना है। इतना बड़ा आपको पेपर पेस्टिंग लेना है लंबाई चौड़ाई में कि आर्म होल वाला साइड अच्छे से इसके ऊपर कवर हो जाए। आप सीधे में भी रख सकते हैं और तिरछे में भी रख सकते हैं। डबल करके आपको लेना है, दो पार्ट कटिंग करने हैं। आर्म होल पूरा आपको नापते हुए कवर कर लेना है यहाँ पर इस तरीके से। जितना आपका शोल्डर का मेजरमेंट है उतना ही आपको नीचे आर्म होल के नीचे भी लेना है। तो मार्किंग पूरी करने के बाद मैं इसे कट कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे कट कर दिया है अच्छे से। अब लिया है मैंने यहाँ पर मेन फैब्रिक जिसके ऊपर मैं इसे अटैच करूँगी और साइड में ये प्लेन फैब्रिक भी था तो मैं इसे वेस्ट नहीं कर रही हूँ, मैं इसका डिज़ाइन में यूज़ कर लेती हूँ। तो साइड में देखिए अक्सर ये जो एम्ब्रॉयडरी वाले कपड़े होते हैं उसके साइड में दोनों तरफ प्लेन फैब्रिक दिया होता है, तो उसे भी आप डिज़ाइन में यूज़ कर सकते हैं। तो इसके मैंने चौकोर पीस कट कर लिए हैं ट्रायंगल डिज़ाइन बनाने के लिए और जो हमने आर्म होल वाला डिज़ाइन बनाया था इसके ऊपर आपको एरो बना देना है ताकि आपको पता रहे कि ये पार्ट आपको ऊपर की तरफ जोड़ना है। अब देखिए पेपर पेस्टिंग को मैंने चारों तरफ सिलाई लगा दिया है। आप चाहें तो प्रेस भी कर सकते हैं, चिपका सकते हैं इसे फैब्रिक के ऊपर। अब एक्स्ट्रा जो भी कपड़े का पार्ट है वो हमें कट कर लेना है। सिर्फ थोड़ा कपड़ा यहाँ पर छोड़ेंगे इसे फोल्ड करने के लिए। अब देखिए मैं यहाँ पर फैब्रिक को अच्छे से फोल्ड कर रही हूँ और किनारे पे एक सिलाई लगा रही हूँ इस तरीके से। तो एक पार्ट मैंने रेडी कर लिया है। अब इसका दूसरा वाला पार्ट मैं तैयार कर रही हूँ यहाँ पर।
दोनों पार्ट मैंने तैयार कर लिए हैं। इसे भी हमने इस तरीके से फोल्ड कर देना है। दोनों पार्ट तैयार करने के बाद अब मैं ले रही हूँ क्रॉस पट्टी। तो ये फैब्रिक है ग्रीन कलर में मेन फैब्रिक, और इसी की मैं क्रॉस पट्टी यहाँ पर कट कर रही हूँ। उरे पट्टी आपको कटिंग करके इस तरीके से इसे जोड़ लेना है और इससे आपको गले पर फिनिशिंग करनी है। तो यहाँ पर देखिए पट्टी को नीचे की तरफ रखेंगे सीधा करके, ऊपर से इस पार्ट को रखते हुए किनारे पे हमें सिलाई लगानी है इस तरीके से। सिलाई लगाने के बाद इस पाइपिंग को मैं कर रही हूँ अंदर की तरफ फोल्ड, और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमने यहाँ पर पाइपिंग बनाते हुए इसे फोल्ड करते जाना है। तो एक पार्ट पे मैंने पाइपिंग बना ली है, अब इसी तरीके से मैं दूसरे पार्ट पर भी पाइपिंग बनाकर तैयार कर रही हूँ। पाइपिंग को अच्छे से फोल्ड करते हुए यहाँ पर फिनिशिंग के साथ हमने सिलाई लगाते जाना है। तो देखिए दोनों पार्ट मेरे तैयार हो गए हैं और अब इसके बाद मैं इसे, ये जो मैंने चौकोर पीस कट किए हुए हैं इसके मैं ट्रायंगल वाला डिज़ाइन बना रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से बनाना है आपको। सभी पैटर्न तैयार करने के बाद मैंने इसे अच्छे से फिनिशिंग के साथ कटिंग कर दिया है और गले के नीचे वाले पार्ट पर मैं इसे अटैच कर रही हूँ। तो बिल्कुल पास पास में रखेंगे और इस तरीके से सिलाई लगाते हुए हमें इसे अटैच करना है। ये देखिए मैंने ये डिज़ाइन अटैच कर दिया है और इसके बाद हमें एक्स्ट्रा जो फैब्रिक रहेगा इसे कट करके निकाल देना है। तो कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को हम कट करके निकाल देंगे और लगा लेंगे इसके ऊपर लेस। आप अपनी पसंद से अपने ब्लाउज़ के हिसाब से यहाँ पर लेस अटैच कर लें। ये देखिए यहाँ पर लेस लगा ली है मैंने और इसके बाद अब मैं आर्म होल्स तरफ ये डिज़ाइन अटैच कर रही हूँ। तो इस तरीके से हमें कॉर्नर पे एक सिलाई लगानी है और इस पैटर्न को इसके ऊपर अटैच कर देना है। ये देखिए फिनिशिंग के साथ मैंने यहाँ पर इसे अटैच कर दिया है और बाहर की तरफ से भी सिलाई लगाकर हम इसे पूरा कर लेंगे। इसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। तो एक तरफ मैंने डिज़ाइन अटैच कर दिया है और अब मैं दूसरी तरफ भी इसी तरीके से इस डिज़ाइन को लगा रही हूँ। पाइपिंग वाला हिस्सा बिल्कुल गले के कॉर्नर पे हमें रखना है और इस तरीके से सिलाई लगाकर इसे अटैच करना है।
तो देखिए दोनों तरफ मैंने इस पार्ट को अटैच कर दिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। अब मैं इसके ऊपर डोरी भी लगा रही हूँ, तो सिंपल वाली लटकन मैं यहाँ पर तैयार करूँगी और नीचे कमर पर भी मैं इसी लेस को यूज़ कर रही हूँ क्योंकि नीचे का पार्ट प्लेन है, तो आप यहाँ पर लेस लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये पार्ट मेरा रेडी हो गया है। तो आप अपने प्लेन ब्लाउज़ को भी इस तरीके से अलग से डिज़ाइनर फैब्रिक यूज़ करके डिज़ाइनर लुक दे सकते हैं। और यहाँ पर मैंने सिंपल वाली जो लटकन होती है वो रेडी कर ली है। इसे ब्लाउज़ पर अटैच करेंगे, पलट करके इसे सीधा कर लेना है। ब्लाउज़ पर अटैच करने के लिए हमें ऊपर से डेढ़ या दो इंच का गैप छोड़ दीजिएगा और डोरी को अच्छे से पक्का कर लेना है। तो यहाँ पर रखेंगे और दो तीन बार सिलाई चलाएंगे इसके ऊपर। दोनों तरफ मैंने डोरी अटैच कर दी है। इसी के साथ मेरा आज का ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।